उत्तराखंड को देवभूमि भी कहा जाता है। यहाँ स्थित चार धामों में से एक बद्रीनाथ धाम में कई रोचक बातें हैं जो आपको सोचने पर मजबूर कर देगा। आज हम आपको बद्रीनाथ मंदिर से जुड़े कई रोचक बातों को बताएंगे। तो वीडियो शुरू होने से पहले कमेंट में जय श्री कृष्ण जरूर लिख दे। बद्रीनाथ मंदिर चार धामों में से एक है। बद्रीनाथ मंदिर दुनिया भर में हिंदू आस्था का सर्वश्रेष्ठ मंदिरों में से एक है। चार धामों में से पहले बद्रीनाथ धाम में हर साल लाखों श्रद्धालु विश्व भर से दर्शन करने के लिए आते हैं। इस मंदिर का निर्माण आठवीं शताब्दी से लेकर सातवीं शताब्दी के बीच हुआ था, जिसके बाद इसमें कई परिवर्तन भी हुए। चलिए इस मंदिर से हम आपको कुछ खास बातें बताते हैं। हिंदू धार्मिक ग्रंथों के अनुसार बद्रीनाथ जी की मूर्ति शालिग्राम शिला से बनी हुई है। यह मूर्ति चतुर्भुज ध्यान मुद्रा में है। जब बौद्ध धर्म प्रबल हुआ करता था तब इस मूर्ति को बुद्ध के रूप में पूजा जाता था। शंकराचार्य जी अपने बद्रीनाथ निवास के दौरान छह महीना यहाँ पर ठहरे थे, जिसके बाद वो kedarnath धाम चले गए। बद्रीनाथ मंदिर को भारी बर्फबारी और बारिश के कारण कई बार भारी नुकसान पहुंचा है, लेकिन गढ़वाल के राजाओं ने मंदिर के नवीनीकरण के साथ साथ इसका विस्तार भी किया है। सन 1803 में इस क्षेत्र में आए भूकंप से मंदिर को काफी नुकसान पहुंचा था। आपको बता दें कि इस घटना के बाद जयपुर के राजा ने मंदिर का पुनः निर्माण कराया था। इस मंदिर के ठीक नीचे औषधीय गुणों से युक्त गर्म पानी का कुंड भी मौजूद है। इस कुंड के पानी में सल्फर की अच्छी खासी मात्रा पाई जाती है। श्रद्धालु भगवान बद्रीनाथ के दर्शन करने से पहले इस कुंड में जरूर स्नान करते हैं। माना जाता है कि इस कुंड में कई औषधीय गुण पाए जाते हैं जो श्रद्धालुओं के चर्म रोग जैसी समस्याओं को ठीक कर देता है। भगवान बद्रीनाथ के इस मंदिर का उल्लेख तमाम प्राचीन हिंदू ग्रंथों में मिलता है। इन ग्रंथों में भगवत पुराण, स्कंद पुराण और महाभारत आदि प्रमुख है। तो ये थी बद्रीनाथ मंदिर से जुड़ी कई रोचक बातें। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और भी इसी तरह के वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तब तक के लिए जय श्री कृष्ण।